हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का AS teach के हमारे YouTube channel पे। और हम लोग कर रहे हैं BSc second year का Organic Chemistry. बात करते हैं केमिस्ट्री की, तो हम लोग BSc second year का Organic Chemistry कर रहे हैं और उसमें हम लोगों ने तीन चैप्टर को अच्छे से कवर कर लिया है। कौन कौन सा? एक और हमारा बेंजीन जो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन के अंदर आता है, दूसरा है हमारा क्लोरोबेंजीन और तीसरा है हमारा कार्बोहाइड्रेट। तीन चैप्टर को हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया है। अब हम लोग चौथे चैप्टर की तरफ बढ़ रहे हैं। जो हमारा चौथा चैप्टर है वह है एरोमेटिक अमीनो कंपाउंड। तो एरोमेटिक अमीनो कंपाउंड में तीन टॉपिक को आपको साथ डिस्कस करना है। कौन कौन? एक है हमारा एनिलीन, दूसरा है हमारा बेंजिलेमिन और तीसरा है हमारा diazonium salt. Very very important topic in this chapter. ठीक है, एरोमेटिक एमिनो कंपाउंड का ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है डायजोनियम साल्ट। और मैं बता दूं कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये चार चैप्टर ही आप अच्छे से कवर कर लेते हो तो आपके 45 में 40 नंबर तो कंफर्म ही आ जाएंगे। बात समझ में आ रही है? मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि जो भी चीज़ आप पढ़िए ना, थोड़ा उसको अच्छे से पढ़िए। मतलब जो भी चैप्टर आप टच कर रहे हो उसको अच्छे से पूरे तरीके से टच करो। जब 2020 का पेपर उठा के देखोगे तो उसमें कार्बोहाइड्रेट और जो मैं चैप्टर पढ़ाने वाला हूँ एरोमेटिक अमीनो कंपाउंड, इससे डायजोनियम साल्ट, ये दो ही चैप्टर से आपके 30 नंबर के क्वेश्चन हो जाने वाले हैं। बहुत ही मायने रखता है अपने आप में ऑर्गेनिक में 45 में 30 नंबर पाना। ठीक है, तो मेरा कहने का बस एक ही मकसद है, एरोमेटिक अमीनो कंपाउंड, इसको आप थोड़ा सा सीरियसली लीजिएगा, अच्छे से इसको स्टडी करिएगा। इसका नोट्स भी दिया जा रहा है और प्रॉपर तरीके से आप इसको नोट्स बनाइए और पढ़िए। ठीक है, अच्छे से इसको पढ़ के अपना नोट्स बनाइए। चार ही चैप्टर अगर आप अच्छे से कवर कर लेते हैं तो आपका जो BSc second year का ऑर्गेनिक है, ये समझ लो इसमें 99% चीज तो कवर हो गई। समझो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये पूरा आपका कंप्लीट हो गया है। ठीक है, और एक दो चैप्टर जो है पॉलीन्यूक्लियर हाइड्रोकार्बन है और जितने भी आपके इसमें चैप्टर हैं, नाइट्रो कंपाउंड है, इस सारे चैप्टर को हम डिस्कस करेंगे। लेकिन जो इंपॉर्टेंट हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड भी इसमें है, हर चैप्टर को डिस्कस किया जाएगा। लेकिन जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट जो चैप्टर है आपका एरोमेटिक अमीनो कंपाउंड, इसको हम शुरू कर रहे हैं। और इसको हम लोग कैसे पढ़ेंगे, इसको हम लोग पढ़ेंगे पहले एनिलीन को कवर करेंगे, उसके बाद से हम बेंजिल एमीन को कवर करेंगे, उसके बाद से हम डायजोनियम साल्ट की तरफ बढ़ेंगे। ये तीनों टॉपिक को हम एक एक करके पढ़ेंगे और अच्छे से पढ़ेंगे। वीडियो के लास्ट में आपको इसका नोट्स भी मिलता रहेगा, आप पढ़ते रहिए और इसका नोट्स भी बनाते रहिए। चलिए शुरू करते हैं। आज एनिलीन का इंट्रोडक्शन होगा, इसका प्रिपरेशन होगा और इसकी कुछ बेसिक प्रॉपर्टीज जो है उसको हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए अपने व्हाइट बोर्ड पे चलते हैं और देखते हैं एनिलीन का प्रिपरेशन और प्रॉपर्टीज।
तो आ गए अपने व्हाइट बोर्ड स्क्रीन पे और हम लोग का जैसा कि इंट्रोडक्शन हो ही गया कि हमको क्या पढ़ना है। एरोमेटिक अमीनो कंपाउंड के अंदर हम लोग को पहले एनिलीन के ऊपर डिस्कस करना है।
ठीक है, तो इसमें अब कुछ कहने की तो ज़रूरत है नहीं, अब पढ़ना स्टार्ट करते हैं। देखो बेंजीन से जब NH2 group लगता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, एनिलीन बोलते हैं। ठीक है, तो ये इसका नेमिंग है, इसमें कुछ है नहीं, बस बेंजीन से आपका अगर NH2 लग गया तो इसको हम बोलते हैं एनिलीन। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अब हमको क्या पढ़ना है इसमें, हमको पढ़ना है इसका प्रिपरेशन कि ये कैसे बनता है। अब क्या पढ़ना है इसका, हमको पढ़ना क्या, प्रिपरेशन पढ़ना है कि ये कैसे फॉर्म होता है और कैसे बनता है। तो जो इसका पहला मेथड है आपका वह है क्या, फ्रॉम नाइट्रोबेंजीन। नाइट्रोबेंजीन से क्या करेंगे हम, एनिलीन का फॉर्मेशन करेंगे। तो चलिए भैया बनाते हैं नाइट्रोबेंजीन। ये हमारा हो गया बेंजीन, और बेंजीन से जब भी NO2 लग जाता है तो ये नाइट्रोबेंजीन कहलाता है। इसका हम क्या कर रहे हैं, रिडक्शन कर रहे हैं। किसके प्रेजेंस में, टिन और HCl के प्रेजेंस में। HCl और टिन की प्रेजेंस में जब हम इसका रिडक्शन करेंगे तो रिडक्शन में क्या होगा, रिडक्शन में या तो हाइड्रोजन जुड़ेगा, नहीं तो ऑक्सीजन निकलेगा, नहीं तो दोनों क्रियाएं क्या हो सकती हैं, साथ में हो सकती हैं। तो उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, रिडक्शन बोलते हैं। तो देखिए क्या होगा, अब यहाँ से क्या करो, आप ऑक्सीजन को निकाल दो और हाइड्रोजन को जोड़ दो। तो जब भी यहाँ से ऑक्सीजन निकलेगा तो कितना हाइड्रोजन जाके जुड़ेगा। अब देखो यहाँ पे दो ऑक्सीजन है, तो दो ऑक्सीजन को वाटर मॉलिक्यूल में कन्वर्ट होने के लिए कितने हाइड्रोजन की जरूरत पड़ेगी, चार। तो चार तो लग गया इसको, बचे दो हाइड्रोजन, वहां पे लाके जोड़ दीजिए। तो ये आपका बेंजीन से जो है दो हाइड्रोजन, दो ऑक्सीजन हटा तो इसकी जगह पर दो हाइड्रोजन चला गया, NH2 हो गया। और जो दो ऑक्सीजन आपके बचे हैं वो चार हाइड्रोजन के साथ मिलकर क्या बना लेंगे, 2H2O बना लेंगे in the form of water. बात समझ आ रही है? तो पहला इसका मेथड था प्रिपरेशन ऑफ, पहला हमने इसका मेथड पढ़ा फ्रॉम नाइट्रोबेंजीन। तो हमने नाइट्रोबेंजीन का रिडक्शन किया SN और HCl के प्रेजेंस में। तो रिडक्शन के प्रोसेस में क्या होता है, हाइड्रोजन जुड़ता है और ऑक्सीजन निकलता है। तो जब भी ऑक्सीजन निकलेगा तो हाइड्रोजन के साथ जाएगा, वाटर का फॉर्मेशन करेगा। तो भाई ये बताओ, दो ऑक्सीजन यहाँ पे हैं, इसको वाटर में कन्वर्ट होने के लिए कितने हाइड्रोजन की जरूरत पड़ेगी, चार हाइड्रोजन की। तभी तो ये दो और चार और दो मिलके क्या करेंगे, दो वाटर का फॉर्मेशन करेंगे, 2 मोल ऑफ H2O। देखो इसमें चार हाइड्रोजन है और दो ऑक्सीजन है, तो दो हाइड्रोजन जो बचा इसके साथ लग गया, तो ये हमारा बन गया एनिलीन। समझ आ रहा है? तो इसका जो पहला मेथड था फ्रॉम किससे, नाइट्रोबेंजीन से। अब जो इसका दूसरा मेथड है वो कौन सा है, किस मेथड से उसको हम प्रिपेयर करेंगे, उसको हम करेंगे क्लोरोबेंजीन के साथ, कि देखेंगे वो कैसे वो क्लोरोबेंजीन के साथ इसका प्रिपरेशन होता है। तो जो इसका दूसरा है फ्रॉम क्लोरोबेंजीन।
ठीक है। तो क्लोरोबेंजीन से क्या करेंगे हम, इसका प्रिपरेशन करेंगे। देखिए कैसे। तो क्लोरोबेंजीन क्या होता है, बेंजीन से जब Cl लग जाता है तो इसको हम क्या बोलते हैं, क्लोरोबेंजीन बोलते हैं। इसका हमने रिएक्शन करवाया अमोनिया के साथ, और ये किसके प्रेजेंस में, H2SO4 के प्रेजेंस में। तो हुआ क्या, यहाँ से एक हाइड्रोजन निकला और इस Cl को लेके चला गया। देखो यहाँ से एक हाइड्रोजन निकला, इस Cl को लेके चला गया, क्या बना लेगा HCl, और जो NH2 यहाँ पे बचा हुआ है वो जाके बेंजीन में लग गया। अभी मैं इसका थोड़ा सा आपको मैकेनिज्म समझाता हूँ। तो यहाँ पे NH2 लग गया, अब यहाँ से क्या बचा, एक हाइड्रोजन और यहाँ से Cl, ये मिलके क्या बना लिए, HCl बना लिए। देखो ये हुआ रिएक्शन कैसे है, पहले आप उसको समझिए। देखो H2SO4 का काम क्या है, ये एसिड है, क्या है ये एसिड है, एसिड का काम है H plus donate करना। तो जैसे ही H plus इस Cl ने देखा तो यहाँ से कार्बन को ब्रेक कर दिया। कार्बन और ये क्लोरीन का जब बॉन्ड ब्रेक हुआ तो इसके ऊपर आ गया क्या, निगेटिव, और इसके ऊपर आ गया पॉजिटिव। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो यहाँ से क्या हुआ, यह जो Cl minus है वह H को लेकर Cl के रूप में माइनस चला गया। अब जो यहाँ पे अमोनिया है इसके पास है लोन पेयर, तो लोन पेयर ने इसकी बैलेंसी को पूरा करने के लिए ये अपना लोन पेयर इसको डोनेट किया। जैसे मान लो यहाँ से Cl minus निकला तो ये बेंजीन के ऊपर कैसा आएगा, प्लस चार्ज आएगा। तो इस प्लस चार्ज को मेंटेन करने के लिए अब कौन फर्दर रिएक्ट किया, इसके साथ अमोनिया रिएक्ट कर दिया। तो अमोनिया के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, इसने यहाँ पे बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लिया। तो जैसे यहाँ पे इसने बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लिया यहाँ पे, तो अब किसके पास प्लस चार्ज आ जाएगा, किसके पास प्लस चार्ज आ जाएगा, नाइट्रोजन के पास, क्योंकि नाइट्रोजन ने चार वैलेंसी बना ली। नाइट्रोजन चार वैलेंसी बनाएगा तो उसके पास प्लस चार्ज आ गया। तो जब यह प्लस चार्ज आ गया तो इसने देखो ये कैटलिस्ट है, H2SO4 क्या है, कैटलिस्ट है, ये रिएक्शन को करवाता है और लास्ट में क्या होता है, खुद अपने मतलब चेंज नहीं होता है, अपरिवर्तित रहता है। तो इसने अपना H plus दिया है, तो इससे कहा कि भाई तुम अपना हमको H plus दे दो दे दो दे दो, और नाइट्रोजन भी यही चाहता था। तो यहाँ से तुरंत H plus निकल जाएगा अपना इलेक्ट्रॉन छोड़ के, और यहाँ पे हो जाएगा क्या, जैसे यहाँ से H plus निकल गया इलेक्ट्रॉन छोड़ के, तो यहाँ पे हो जाएगा क्या, NH2, और H plus गया तो इसके साथ चला गया, और ये बना लिया फिर अपना H2SO4। लेकिन शुरुआत में इसका हमने H plus किस लिए यूज किया था, इस Cl के लिए। यह H plus Cl के साथ चला गया, Cl बना लिया। जब अमोनिया इसके साथ रिएक्ट कर दिया तो नाइट्रोजन की चार बैलेंसी हो गई। चार बैलेंसी अगर इसने बनाया तो इसके ऊपर प्लस चार्ज आ गया, और अपने इसने प्लस चार्ज को मेंटेन करने के लिए इसने यहाँ से हाइड्रोजन को क्या कर दिया, निकाल दिया। और जैसे ही हाइड्रोजन H plus के फॉर्म में निकला, H2SO4 ने अपना H plus दिया था, इसको एब्सेंट करके अपना H2SO4 फिर से बना लिया। ये था इसका मैकेनिज्म, ठीक है। अब I hope आपको समझ में आया होगा। तो हमने देखा कि फ्रॉम क्लोरोबेंजीन से क्या कर सकते हैं हम, एनिलीन का फॉर्मेशन कर सकते हैं, और HCl हमको क्या मिल सकता है, बाई प्रोडक्ट के रूप में मिल सकता है। क्लोरोबेंजीन से एक और हम लोग फॉर्मेशन कर सकते हैं, एक और विधि से, एक और रिएक्ट करवा के, कैसे उसको देखिए।
तो क्लोरोबेंजीन से जो दूसरा हमने रिएक्शन करवाया, हमने लिया यहाँ पे क्लोरोबेंजीन और हमने रिएक्ट करवाया किसके साथ, सोडामाइड के साथ, सोडामाइड या सोडा एमाइड इस भी इसको बोलते हैं, NaNH2, इसके साथ रिएक्ट करवाया तो क्या होगा। देखो सोडियम है मेटल, इसने इलेक्ट्रॉन को डोनेट किया तो इसके ऊपर आ गया प्लस चार्ज और इसके ऊपर आ गया माइनस चार्ज। समझ आ रही कि नहीं आ रही है? इसके ऊपर आ गया माइनस चार्ज। अब फिर देखो कार्बन और क्लोरीन के बीच का बॉन्ड ब्रेक होगा तो chlorine is more electronegative than carbon, तो यह जो इलेक्ट्रॉन है जब ये बॉन्ड टूटेगा तो क्लोरीन के ऊपर आएगा माइनस और इसके ऊपर आ गया प्लस। फिर क्या होगा, यह जो माइनस है इस प्लस के साथ चला गया और जो ये प्लस है इस माइनस के साथ चला गया, तो क्या बनाएगा अपना, क्या बनाएगा देखो। अब देखो यहाँ से जो N plus है वो इस कार्बन के साथ जुड़ जाएगा तो क्या बना लेगा यहाँ से, सॉरी ये जो NH2 है वह इस कार्बन से जुड़ जाएगा तो यहाँ पे बन गया NH2, तो एनिलीन बन गया, और जो N plus है वो Cl minus के साथ चला गया तो क्या बना लिया, NaCl बना लिया। तो ये आपका फिर क्या बन गया, एनिलीन का फॉर्मेशन हो गया। ठीक है, बहुत आसान है, कुछ नहीं है। देखो कार्बन और क्लोरीन का जब ये बांड टूटेगा तो ये वाला जो बांड टूटेगा तो जो ज़्यादा मजबूत होगा वह दोनों इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर से खींच लेगा। तो जैसे ही अपनी ओर खींचा इसके ऊपर आ गया माइनस, इस बेचारे का इलेक्ट्रॉन चला गया तो इसके ऊपर प्लस आ गया। अच्छा, NaNH2 ने जब इसके साथ रिएक्ट करवाया NaNH2, तो इसके बीच का बांड ब्रेक होगा क्योंकि इस मेटल है, मेटल का काम इलेक्ट्रॉन को डोनेट करना, तो इसने अपना इलेक्ट्रॉन डोनेट किया तो इसके ऊपर आ गया प्लस और इसके ऊपर आ गया माइनस, तो यह माइनस इस प्लस के साथ और यह प्लस इस माइनस के साथ, then product आपको मिल जाएगा। तो हमने इस वीडियो में क्या किया, हमने आपके साथ इंट्रोडक्शन किया एनिलीन का कि क्या होता है बेंजीन से जब NH2 लग जाता है, और इसकी दो या तीन मेथड हमने पढ़े इसकी प्रिपरेशन की कि क्लोरोबेंजीन से तो दो तरीका हो सकता है, या तो क्लोरोबेंजीन का आप अमोनिया के साथ रिएक्ट करवाइए किसकी उपस्थिति में, H2SO4 के प्रेजेंस में, या तो आप क्लोरोबेंजीन का सोडामाइड के साथ रिएक्शन करवाइए तो आपको ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो तीन प्रिपरेशन है, इतना तो आपके लिए सफिशियंट है एग्जाम में करने के लिए। अब हम बात करते हैं इसकी कुछ कैरेक्टर्स की कि अमोनिया सॉरी जो एनिलीन है उसके पास कैसा कैरेक्टर है। ठीक है, तो बेसिकली आप कह सकते हो कि उसकी प्रॉपर्टीज़ के ऊपर हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो भाई चलो बात करते हैं। तो लिखो, लगाओ heading, properties of aniline, properties of एनिलीन। एनिलीन के अब हम क्या करने वाले हैं, प्रॉपर्टीज पढ़ने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए इसमें क्या होगा, पहले तो हम समझेंगे कि एनिलीन कौन सा करेक्टर रखता है। अगर ये मान लो ये एनिलीन है NH2, ये कौन सा करेक्टर रखता है ये जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, तभी तो इसके गुणों को हम लोग जानेंगे। एसिडिक करेक्टर रखता है कि बेसिक करेक्टर रखता है कि क्या रखता है, न्यूट्रल रहता है, कैसा रखता है, ये सब चीज़ों को हमको क्या करना पड़ेगा, पता करना पड़ेगा। ठीक है, तो लुईस एसिड और लुईस बेस का आपने कॉन्सेप्ट देखा होगा, लुईस एसिड और लुईस बेस का कॉन्सेप्ट आप पढ़ के आए होंगे। तो लुईस एसिड का जो कॉन्सेप्ट है, लुईस ने बताया कि एसिड किसको बोलेंगे, जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को क्या करे, एक्सेप्ट कर ले, क्या कर ले, एक्सेप्ट कर ले, तो उसको हम लोग एसिड बोलेंगे, एसिड बोलेंगे, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एसिड बोलेंगे। जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर दे, क्या कर दे, डोनेट कर दे, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, बेस बोलेंगे। ठीक है, आप पढ़ोगे सेकेंड ईयर में पढ़ोगे, आप इनऑर्गेनिक में इसको अच्छे से पढ़ोगे। तो फिलहाल के लिए इतना आप समझिए कि जिसने अपना lone pair of electron accept कर लिया, किसी से एक्सेप्ट कर लिया, उसको हम क्या बोलेंगे, एसिड बोलेंगे। जिसने अपना लोन पेयर इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया उसको हम लोग बोलेंगे क्या, बेस बोलेंगे। तो अब सवाल उठा यहाँ से कि सर कौन डोनेट करेगा, जिसके पास होगा वह डोनेट करेगा, कौन एक्सेप्ट करेगा, जिसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी होगी वह एक्सेप्ट कर लेगा। तो हम लोग चेक करेंगे क्या एनिलीन में एक्सेप्ट करने की कैपेबिलिटी है कि डोनेट करने की प्रोबेबिलिटी है, क्या है। चलिए पहले उसको हम चेकआउट करते हैं। तो पहले उसको हम स्ट्रक्चर ड्रा करेंगे और उसको अच्छे से हम क्या करेंगे, क्लियर करेंगे। ये दो चीज़ आपको क्लियर हो जानी चाहिए कि एसिड किसको कहते हैं और बेस किसको बोलते हैं। ये है आपका एनिलीन NH2। ठीक, देखो नाइट्रोजन के बैलेंस सेल में 5 इलेक्ट्रॉन होते हैं, 2 इलेक्ट्रॉन तो हाइड्रोजन के पास चले गए, एक इलेक्ट्रॉन कहाँ पे चला गया, इस कार्बन के पास चला गया। अभी भी इसके बैलेंस सेल में 2 इलेक्ट्रॉन हैं, तो वह 2 इलेक्ट्रॉन किस रूप में होते हैं, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन के रूप में होते हैं। जैसे कि मान लीजिए ये आपका क्या हुआ, बेंजीन, और यहाँ से लग गया NH2। Nitrogen के बैलेंस सेल में 2 और 5, 5 इलेक्ट्रॉन होते हैं, 2 हाइड्रोजन के साथ चला गया, 2 हाइड्रोजन के साथ, एक इलेक्ट्रॉन किसके साथ चला गया, कार्बन के साथ चला गया। इसका मतलब अभी भी इसके पास 2 इलेक्ट्रॉन बचे हुए हैं in the form of lone pair. देखो यहाँ पे बचा हुआ है, तो यह क्या कर सकता है, इस लोन पेयर को डोनेट कर सकता है। क्या कर सकता है, डोनेट कर सकता है। तो इससे हमको ये पता चला कि एनिलीन जो है वह कैसा करेक्टर रखता है, बेसिक कैरेक्टर का है। बात समझ आ गई, क्योंकि इसके पास क्या है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। अब ये लोन पेयर इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सकता है, तो जो lone pair of electron donate करता है उसको हम क्या बोलते हैं, बेसिक बोलते हैं। यह किसने बताया, यह लुईस ने बताया।
यह किसने बताया? यह लुइस ने बताया। तब हमको पता चला कि यार जो एनिलीन है उसके पास कैसा करेक्टर है, बेसिक करेक्टर है। अब सवाल बना कि सर ये कितना बेसिक करेक्टर है, हाईली बेसिक करेक्टर कितना है, इसके पीछे का क्या लॉजिक है? तो चलो देखो क्या है इसके पीछे की स्टोरी। जो एनिलीन है ना, वह एनिलीन, मान लीजिए ये बेंजीन और ये आपका NH2, इसके पास लोन पेयर, यह जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है जो इजीली डोनेट कर दे उसको हाईली बेसिक बोलेंगे। पर एक्चुअली में क्या हुआ, यह जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वह क्या करता है, इस रिंग में डोनेट कर देता है। तो जो ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है क्या करता है, जिससे मान लो ये हमारा हो गया बेंजीन और यहाँ से लग गया NH2 और यहाँ पे लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, यह लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इस रिंग में डोनेट कर देता है और यह लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इस पूरे रिंग में क्या करता है, रेजोनेंस के थ्रू घूमता रहता है। तो यह लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इस रिंग में क्या करना है, घूमने के कारण क्या होता है, बिजी हो जाता है। इसके कारण यह बहुत ही अच्छे तरीके से क्या कर सकता है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट नहीं कर पाता। बात समझ आ रही है? तो इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या क्वेश्चन पूछा जाता है इसको आपको बताना पड़ेगा। इसमें आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो अमोनिया है और जो एनिलीन है, इन दोनों में कौन ज़्यादा बेसिक है। ठीक है, तो देखो अमोनिया के पास भी तो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो यह तो किसी को डोनेट नहीं, यह तो कहीं पे रेजोनेंस में भाग नहीं कर रहा है, यानी इसके पास क्या है, जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वह परफेक्टली एक जगह स्थिर है, तो यह क्या कर सकता है, आसानी से डोनेट कर सकता है। बट एनिलीन में क्या होता है, एनिलीन में हमने बताया कि जो lone pair of electron nitrogen के पास होते हैं वह रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर लेते हैं। तो ये बताओ, आप खुद दिमाग लगा सकते हो कि कौन अच्छा से क्या कर सकता है, lone pair of electron donate कर सकता है। अमोनिया डोनेट करेगा कि एनिलीन डोनेट करेगा? अमोनिया डोनेट करेगा, क्योंकि इसके पास जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वह बिल्कुल फ्री है, किसी को किसी प्रकार का मतलब ही नहीं है। बट एनिलीन के पास जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वह क्या कर रहा है, इस रिंग में डोनेट कर रहा है और ये पूरे रिंग में क्या कर रहे हैं, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, ऐसे ये बिजी हैं। इसलिए एनिलीन क्या होता है, यह लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को डोनेट नहीं कर पाता। अब ये आपके दिमाग में चल रहा होगा, मुझे पता है कि सर ये कैसे डोनेट कर रहा होगा, क्या इसी तरह? नहीं, इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाइए। कई बार हमने बेंजीन में बना चुका है, इसने अपना lone pair of electron donate किया। अरे देखो यार, ऐसे मान लो क्या होता है, ऐसे नहीं पढ़े बेंजीन में हमने आपको बहुत तरीके से बताया है। इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ पे डोनेट करेगा, या पाई इलेक्ट्रॉन यहाँ पे जाएंगे, फिर यहाँ पे बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा, फिर यहाँ पे, तो ऐसे ऐसे करके ये क्या करेगा, पूरा घूमता रहेगा। तो यहाँ से हमने एक चीज़ सीखा, जो अमोनिया है वह क्या करता है, एनिलीन से हाईली बेसिक कैरेक्टर रखता है। क्यों? क्योंकि इसका जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वह रिंग में डोनेट कर रहा है, जिसके कारण इसका लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन busy है और इसका लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन कहीं बिजी नहीं है। ठीक है, तो ये हमने आज आपको सिखाया properties of Aniline में कि जो एनिलीन होता है वो कैसा करेक्टर रखता है, बेसिक करेक्टर रखता है। बट यह अमोनिया से क्या होता है, अमोनिया से लेस होता है बेसिक करेक्टर में, ठीक है। अच्छा, तो ये चीज़ हमने सीखा आज properties of Aniline में। एक होता है हमारा प्राइमरी एमीन, सेकेंडरी एमीन और टर्सरी एमीन। तो उसको भी थोड़ा हम डिस्कस कर लेते हैं कि प्राइमरी एमीन किसको बोलते हैं। प्राइमरी एमीन उसको बोलते हैं जो हमारा NH2 group है, जो हमारा अगर NH2 group है यह केवल एक कार्बन से लगा हुआ है तो इसको हम प्राइमरी बोलेंगे। लेकिन जो अगर ये हमारा NH2 group है, NH2 group अगर ये किसी दो कार्बन से लगा हुआ है तो इसको हम सेकेंडरी बोलेंगे। टर्शियरी किसको बोलेंगे? टर्शियरी अगर यही NH हमारे तीन कार्बन से लगे हुए हैं तो इसको हम क्या बोलेंगे, टर्शियरी बोलेंगे। बात समझ रहे हैं? प्राइमरी किसको बोलेंगे, टर्शियरी। अगर NH2 group केवल एक कार्बन से लगा हुआ है, R का मतलब क्या हुआ, CH3, तो CH3 में कितने कार्बन है, एक ही कार्बन है। तो जब आपका N यानी NH2 group अगर किसी एक कार्बन से लगा हुआ है तो इसको हम बोलेंगे प्राइमरी एमीन। क्या बोलेंगे, Primary amine, primary amine. जब हमारा NH2, अब देखो एक हाइड्रोजन यहाँ से चला गया क्योंकि नाइट्रोजन की बैलेंस डिस्टर्ब हो जाएगी, तो हाइड्रोजन को हटा देते जाओ, R को जोड़ते जाओ। R क्या है हमारा, एल्किल ग्रुप है। क्या है, एल्किल ग्रुप। एल्किल मतलब CH3, CS, C2H5 जो भी हो सकता है। तो देखो अब यहाँ से एक हाइड्रोजन हटा तो दो R लग गए। तो जब किसी एमीन से या नाइट्रोजन से कह सकते हैं कि जब दो कार्बन लग जाते हैं तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेकेंडरी बोलते हैं, ठीक है। और जब इसी नाइट्रोजन से तीन कार्बन लग गए और तीनों हाइड्रोजन को हटा दीजिए तो ये आपके क्या हो जाएंगे, टर्शियरी हो जाएंगे, टर्शियरी हो जाएंगे, ठीक है। तो इसको बोलते हैं प्राइमरी एमीन, इसको बोलते हैं सेकेंडरी एमीन, इसको बोलते हैं टर्शियरी एमीन। तो इसमें भी आपको बेसिक कैरेक्टर डिफाइन करना होता है। देखो आर क्या है, एल्किल ग्रुप है। एल्किल ग्रुप का क्या क्या है, इंडक्टिव इफेक्ट के कारण लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को क्या करना, पुश करना। आर का काम क्या है, आर एल्किल ग्रुप का है। और एल्किल ग्रुप क्या करता है, जो इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं वह इंडक्टिव इफेक्ट के कारण पुश करता है। तो जैसे कि मान लीजिए ये आपके पास प्राइमरी है और सेकेंडरी और ये टर्सरी है, ठीक है, प्राइमरी एमीन, सेकेंडरी एमीन और टर्सरी एमीन। तो चलो इसको हम डिफाइन करते हैं, ठीक है। इसको एलिफैटिक बोलेंगे क्योंकि एरोमेटिक है नहीं, तो हम लोग एरोमेटिक के अंदर पढ़ रहे थे, तो थोड़ा इसके भी बारे में आप डिस्कस कर लो।
आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देगा कि एलिफैटिक टर्शियरी एमीन या सेकेंडरी एमीन एनिलीन से हाईली बेसिक क्यों है, तो उसके पीछे आप रीजन उसको बता सकते हो, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आर जो है वह इंडक्टिव इफेक्ट के कारण ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को पुश करेगा, और यहाँ से भी आर इंडक्टिव इफेक्ट के कारण लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, पुश करेगा, और यहाँ से भी क्या करेगा, ये आर तीन जगह से क्या कर रहा है, पुश कर रहा है। तो आप बताओ किसके पास बढ़िया तरीके से lone pair of electron available होगा। दिमाग लगाओ अपने पास। हम जानते हैं कि अमोनिया के पास क्या है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, इसके पास फ्री है, बट इसके पास फ्री है लेकिन प्राइमरी में क्या कर रहा है, कोई एक आर कर रहा है कि हमसे भी इलेक्ट्रॉन ले लो और डोनेट कर लो। सेकेंडरी में कोई कर रहा है कि दो आर कर रहे हैं यार हमसे भी इलेक्ट्रॉन ले लो और किसी को डोनेट कर दो। टर्शियरी में तीन आर कर रहे हैं कि हमसे भी इलेक्ट्रॉन ले लो डोनेट कर लो। तो नाइट्रोजन के पास किसके पास इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी अधिक हो जाएगी, टर्शियरी के पास, क्योंकि पहले से इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन तो है ही, लेकिन तीन आर साइड से भी कर रहे हैं कि यार हमसे भी ले लो, हमसे भी ले लो, इलेक्ट्रॉन ले लो, किसी को डोनेट कर दो। तो जब बेसिक कैरेक्टर की डिफाइन की बात आती है तो टर्शियरी एलिफैटिक एमीन में सबसे ज़्यादा हाईली बेसिक होता है, उसके बाद सेकेंडरी, उसके बाद से प्राइमरी, उसके बाद से अमोनिया, तब उसके बाद से एनिलीन। यानी इस सीरीज़ की बात करें तो सबसे ज़्यादा हाईली बेसिक हमारा टर्शियरी एलिफैटिक एमीन होता है, उसके बाद से secondary aliphatic amine, primary aliphatic amine, उसके बाद से अमोनिया, तब लास्ट में हमारा क्या होता है, एनिलीन होता है, ठीक है। तो आज इस वीडियो को यहीं पे फिनिश करते हैं। और आज हमने सीखा कि प्रिपरेशन ऑफ क्या सीखा, इसका हमने आपको सीखा कि preparation of aniline, preparation of aniline, और हमने क्या सीखा, इसकी प्रॉपर्टीज़ को देखा कि ये कैसा प्रॉपर्टीज़ रखता है, ठीक है। और कुछ इसकी सीरीज़ को देखिए, बेसिक कैरेक्टर की सीरीज़ को देखिए। तो लगभग ये हम लोग का चौथा चैप्टर स्टार्ट हो गया है, चौथा चैप्टर स्टार्ट हो गया है। आप लोग अच्छे से पढ़िए, एंजॉय करिए, और नोट्स भी इसका क्या कर रहा है आपको दिया जा रहा है हमेशा की तरह, ताकि आप इसको वीडियो को देखिए और इसका नोट्स आप क्या करिए उसको अच्छे से बनाइए, ठीक है। और आप हम लोग तो अपना काम कर रहे हैं, आपको अपना काम करना है। आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, दोस्तों के साथ इस वीडियो को क्या करना है, शेयर करना है, और लाइक का बटन दबाइए, थोड़ा सा हमको भी लगे कि हाँ हम जो वर्क कर रहे हैं वो अच्छा कर रहे हैं। और आप कमेंट करिए, अगर कहीं भी प्रॉब्लम होती है तो आप हमको कमेंट करिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का लिंक मिलेगा, अगर वहाँ से आप जुड़ना चाहो तो जाके जुड़ सकते हो। वहाँ पे किसी भी प्रकार की नोट्स की, किसी भी प्रकार की अगर आपको दिक्कत होती है तो वहाँ पे आपको वहाँ पे तुरंत क्या किया जाएगा, उसका समाधान किया जाएगा। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।